आज हमने यहाँ पर हरी शिमला मिर्च से एक अलग सा Snacks बनाया है जो खाने में बहुत टेस्टी है, देखने में बहुत अच्छा लग रहा है।
तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
इसके लिए मैंने यहाँ पर ली है दो मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च। देखिए, ऐसी शिमला मिर्च लेनी है जो बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए। अब इसे मैं चाकू से काट लूँगी। इसके हमें रिंग्स काटने हैं। आपको ना ज़्यादा मोटे ना ज़्यादा पतले रखने हैं, बिल्कुल मीडियम साइज़ के आपको इसको रिंग्स काटने हैं आपको। ये देखिए, इतने होने चाहिए जिससे ये सही सही कट जाए, बीच में से चिरे ना, इसलिए हमारे थोड़ा सा इनको ऐसा रखना है मीडियम साइज़ का। ऐसे काट लीजिए। अगर आपके पास मान लीजिए लाल शिमला मिर्च है या पीली वाली शिमला मिर्च है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। कोई सी भी शिमला मिर्च हो उसका आप यूज़ कर सकते हैं। आपका ये जो बीच का हिस्सा है इसे आप निकाल लीजिए। इसका भी एक आप रिंग काट लीजिए। आपको ऐसे इसका मीडियम साइज़ में रिंग काट लेना है। अब ये हिस्सा हम इसका रख देंगे, इसे आप सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। अब मैं दूसरी शिमला मिर्च भी ऐसी ही काट लूँगी। देखिए हमने सारे रिंग काट लिए हैं, ये देखिए। अब इसका जो बीच का हिस्सा है थोड़ा सा मैं निकाल दूँगी नीचे वाले का। ऐसे आपको निकाल लेना है। ऐसे हम दूसरे वाले का भी निकाल लेंगे। आपको इसको ऐसे निकाल लेना है। अब इसको आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं शिमला मिर्च को, सब्जी बना लीजिए आप इसका। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन बॉयल्ड आलू। आपकी शिमला मिर्च के आकार के ऊपर बात है कि आपके पास शिमला मिर्च बड़ी है छोटी है। अगर मान लीजिए बड़ी है तो आप आलू ज़्यादा ले लीजिए। डालूंगी यहाँ पर एक धन एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा अमचूर पाउडर। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाले थोड़े ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टेबल स्पून डाला मैंने नमक, और थोड़ा सा गरम मसाला और कसूरी मेथी और ये कटा हुआ हरा धनिया, हरी मिर्च और अदरक। आपको बारीकी काटना है सब। अब इन हम सबको इन सबको हम मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर डाला है। आप चाहे आप चटपटा खाना चाहते हैं तो आप तेज कर सकते हैं मसाले। यहाँ पर मैंने लिया है चार चम्मच बेसन और इसमें डालूंगी थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमारा आलू की पिट्ठी में भी है और थोड़ी सी हल्दी, इसलिए मैंने कम ही डाला है इसमें नमक। आप इन सब इन दोनों को मिक्स कर लीजिए और इसका हमें एक गाढ़ा पेस्ट बनाना है। आपको ऐसे मिक्स करते हुए इसका पेस्ट तैयार करना है। अगर लगता है कि आपको पतला लग रहा है आपका पेस्ट तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन मिक्स कर लीजिए। अब एक ऐसा शिमला मिर्च का पीस ले लीजिए और इसमें ये आलू की फिलिंग कर लीजिए ऐसे हाथों से दबा के। आप आलू की फिलिंग की जगह आप इसमें पनीर की फिलिंग भी कर सकते हैं, पर यहाँ पर मैंने आलू की फिलिंग किया है। इसमें आप प्याज भी ऐड कर सकते हैं आलू के साथ, बारीक प्याज काट के ऐड कर लीजिए, वो भी बहुत अच्छी लगेगी इसके साथ। ऐसे आपको इनकी अच्छी तरह से फिलिंग करनी है।
ये देखिए, थोड़ी सी आप इसकी थोड़ी आलू की बड़ी पेड़ी लेके इसमें अच्छी तरह से फिल कर लीजिए, जिससे वो बाहर ना निकले, दोनों तरफ़ से वो सेट हो जाए। देखिए, ऐसे आपको इसको हाथों से दबा के सेट कर लेना है। बहुत अलग सा Snacks है, इसे आप बर्थडे Party में, किटी Party में आप इसे अपने रेसिपी में ऐड कर सकते हैं। जो भी आपका वो रेसिपी बनाते हैं, एक आप ये अलग सी रेसिपी और इसके साथ बना सकते हैं, बहुत अच्छी लगेगी। इस तरह से हम सारी इसमें पिट्ठी भर के तैयार कर लेंगे। देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी शिमला मिर्च। अब यहाँ पर मैं एक टमाटर घिसूँगी, मीडियम साइज़ का एक टमाटर है। इसको हम थोड़ा सा निचोड़ लेंगे। इसमें ऐसे आपको निचोड़ लेना है जिससे इसमें इसका रस ना रहे। अब इसे मैं जो हमने बेसन का पेस्ट बनाया था इसमें डाल लूँगी। टमाटर का बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसमें। इसको मैं ऐसे निचोड़ के इसमें डाल लूँगी। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा पेस्ट गाढ़ा है। आपको गाढ़ा ही पेस्ट रखना है बेसन का, पतला नहीं करना। यहाँ पर मैंने तवे को गर्म करने रख दिया था। अब इस पर मैंने घी लगा लिया है। आप दो चम्मच के करीब घी लगा लीजिएगा। थोड़ा सा उसको फैला लीजिए आप। यहाँ पर मैंने मोटी तली के तवे का यूज़ किया है। अगर आप हल्के तली के तवे का यूज़ करते हैं तो आप अपनी फ्लेम को कम रखिएगा, नहीं तो वो जल जाएँगी शिमला मिर्च। अब इस पर जो हमने बेसन का पेस्ट तैयार किया था वो इस पर हम लगा लेंगे। अब इसको आपको ऐसे पलट के रख देना है। ऊपर से हम इस पर और पेस्ट लगा देंगे। ऐसे मैं दूसरा शिमला मिर्च का पीस ले लूँगी, उस पर भी हम पेस्ट लगा लेंगे और इसे हम ऐसे फैलाते हुए लगा लेंगे और इसे पलट के रख के ऊपर से आप दोबारा से इस पर पेस्ट लगा लीजिए। ऐसे ही हम दूसरे वाले पे भी लगा लेंगे। इसी तरह से मैं जितने भी हमारे शिमला मिर्च के पीसेज हैं, अभी मैंने पहला बैच तैयार किया इसका, क्योंकि सारे पीस एकदम से नहीं आ सकते। अब थोड़ी देर हो चुकी है, मैं इसे पलट लूँगी। फ्लेम हमारी कम है, अगर ठंडी हो जाती है तो मीडियम फ्लेम कर लीजिए, तेज़ नहीं करनी है, नहीं तो वो जल जाएँगे। आप कैसे इनको पलट लेना है। अब थोड़ा सा आप इसमें घी लगा लीजिए चारों तरफ। फ्लेम मैं थोड़ी मीडियम कर दूँगी क्योंकि थोड़ा ठंडा लग रहा था मुझे तवा। जब ये थोड़ी सी सिक जाए तो आप उनको दोबारा से पलट लीजिए। पलटते पलटते आपको उनको सेकना है, थोड़ा ये करारा हो जाए इसका ऊपर से ये बेसन जो हमने पेस्ट लगाया बेसन का और टमाटर का, ये देखिए ये सब करारे हो चुकी हैं। मैं थोड़ा सा और इसमें घी डालूंगी।
अब जो हमारी साइड की शिमला मिर्च है, इसे हम थोड़ा सा सेकेंगे, नहीं तो वो थोड़ी कच्ची रह जाएँगी। वैसे शिमला मिर्च अध कच्ची रहती है, पूरी नहीं गलती है तो इसलिए मैं थोड़ा सा इसको सेकूँगी, जिससे वो बिल्कुल कच्ची ना लगे। तो इसको हम ऐसे चलाते हुए चारों तरफ़ से सेक लेंगे शिमला मिर्च को। घी में आपको घी जो हमने डाला है उसके अंदर रख रख के आप इसको सेक लीजिए, जिससे वो चारों तरफ़ से सिक जाए। क्योंकि शिमला मिर्च थोड़ी सी खड़ी खड़ी ही अच्छी लगती है, पूरी गली हुई तो अच्छी नहीं लगती। तो इसलिए इसको हम थोड़ा सा सेक लेंगे, ये जिससे पूरी कच्ची ना लगे। देखिए हमारा सिक चुका है एक, देखिए इसी तरह से मैं दूसरा भी ऐसे ही सेक लूँगी। और जो आपके सीख रहे हैं पीसेस उनका आप पलट लीजिए, कभी वो जल जाए, थोड़ा आपको ध्यान रखना है। देखिए कोई भी आप नई रेसिपी बनाते हैं या कोई नई चीज़ बनाते हैं, थोड़ा टाइम तो लगता है, पर एक रेसिपी अच्छी बन के आती है। आप बेसिक चीज़ों से एक नई तरीके की रेसिपी बना सकते हैं और बहुत अच्छी बनती है ये रेसिपी। अगर आप स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही बनाते हैं तो बहुत अच्छी रेसिपी बन के आती है। इसे आप चटनी के साथ, सॉस के साथ सर्व कीजिए। प्याज के लच्छे काट के लगा सकते हैं आप इनके साथ, बहुत अच्छे लगते हैं। इसी तरह से मेरा जो दूसरा बैच रह गया था वो भी अब मैं इसमें सेकने के लिए रख दूँगी। तेल लगा लिया हमने तवे पे। अब इसी तरह से मैं इन पे बेसन लगा के, बेसन का पेस्ट लगा के ऐसे हम इसे रख देंगे। अब ऐसे फैला के लगा लीजिए। अब ऊपर से फिर लगा लीजिए आप बेसन। ये जो पीछे के पीस है, बस इनमें एक ही तरफ बेसन लगेगा। ये देखिए हमारे कितने अच्छे ये शिमला मिर्च के एक नया तरह का Snacks बन के आया है। कितना करारा हो रहा है ये, और साइडों से इसके पीस भी कर चुके हैं शिमला मिर्च के। देखिए, और ये पीछे से ऐसे रहेगा, हल्का सा सेक लिया हमने। और देखिए कितना अच्छा लग रहा है प्लेट में सर्व करके। हमने सर्विंग प्लेट में इसको लगा लिया है। अब ऊपर से गार्निश के लिए हम इसमें धनिया की पत्तियाँ डालेंगे। आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ सर्व कीजिए, गरम-गरम बहुत अच्छे लगेंगे ये, सबको बहुत पसंद आएंगे शिमला मिर्च का एक नया Snacks. तो ये थी आज की रेसिपी।
आशा है आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो। जिस जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पे हर रोज़ नई नई रेसिपी और बेसिक रेसिपी शेयर करती हूँ। तो, तो अब हम कल मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ।